नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे खास शो चार का चक्रव्यूह में। चार का चक्रव्यूह में आज बात होगी सियासी चक्रव्यूह की, उस सियासी चक्रव्यूह की जो अब मोदी मंत्रिमंडल विस्तार के बाद से दिखाई देने लगा है। ModiCabinet में कल तिरालीस मंत्रियों ने शपथ ली और बारह मंत्रियों को बाहर का रास्ता दिखा दिया गया। कैबिनेट का विस्तार ऐसे वक्त पर किया गया है जब उत्तर प्रदेश और पंजाब जैसे महत्वपूर्ण राज्यों में चुनाव नजदीक हैं और पार्टियों की निगाहें दो हज़ार चौबीस की तैयारियों पर भी है। मोदी सरकार के मंत्रिमंडल विस्तार में उत्तर प्रदेश से सात सांसदों को जगह मिली है। इन सात में से सिर्फ एक सामान्य वर्ग से है, बाकी ओबीसी और दलित समुदाय से हैं। जाहिर है यूपी से बनाए जा रहे मंत्रियों को दो हज़ार बाईस में होने वाले विधानसभा चुनाव के नजरिए से चुना गया है। दो हज़ार सत्रह का विधानसभा चुनाव और दो हज़ार उन्नीस का लोकसभा चुनाव बीजेपी ने इसी सोशल इंजीनियरिंग के जरिए फतेह किया था और एक बार फिर चुनावी बिसात पर जीत के लिए कैबिनेट विस्तार में सियासी समाजशास्त्र का ब्रह्मास्त्र चलाया गया है। मोदी सरकार में मंत्रियों के नए चेहरों का शामिल होना और कई दिग्गज चेहरों को बाहर का रास्ता दिखाना और कुछ मंत्रियों को प्रमोशन मिलना परफॉर्मेंस को पैमाना माना जा सकता है। लेकिन इस क्षेत्र और जातिगत समीकरण के आधार पर बांटा जाए तो इसी मंत्रिमंडल का ताल्लुक आने वाले विधानसभा चुनाव पर फोकस्ड नजर आ रहा है। आज चार का चक्रव्यूह में बात सियासी चक्रव्यूह की होगी तो चार तस्वीरें आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। दरअसल मंत्रिमंडल में ओबीसी समुदाय को तवज्जो ज्यादा दी गई है। दूसरी, अल्पसंख्यक समुदाय को भी साधने की कोशिश की गई है। कई अपरिचित चेहरे भी इस मंत्रिमंडल में शामिल हुए हैं। वहीं चौथी तस्वीर अगले साल होने वाले सात राज्यों में विधानसभा चुनाव से जुड़ी हुई है। तो चलिए विस्तार से बात कर लेते हैं। मोदी सरकार में मंत्रियों के नए चेहरों का शामिल होना और कई दिग्गज चेहरों को बाहर का रास्ता दिखाना और कुछ मंत्रियों का प्रमोशन मिलना परफॉर्मेंस को पैमाना माना जा सकता है। लेकिन इसे क्षेत्र और जातिगत समीकरण के आधार पर बांटा जाए तो इसी मंत्रिमंडल का ताल्लुक आने वाले विधानसभा चुनाव पर फोकस नजर आ रहा है। देश के सबसे बड़े राज्य उत्तर प्रदेश पर नजर दौड़ाइए, जहां आने वाले साल में विधानसभा चुनाव होना है और इस राज्य से मंत्रिमंडल विस्तार में नए सात चेहरों को जगह मिली है, जो समुदाय विशेष का प्रतिनिधित्व भी करते हैं। बीजेपी की उत्तर प्रदेश में सहयोगी अपना दल से अनुप्रिया पटेल को मंत्रिमंडल में जगह मिली है और वो कुर्मी समुदाय से ताल्लुक रखती हैं। ठीक इसी तरह पंकज चौधरी भी मंत्रिमंडल में है और वो भी कुर्मी समुदाय से हैं।
इनके अलावा पासी समुदाय से ताल्लुक रखने वाले कौशल किशोर भी कैबिनेट में जगह बना चुके हैं। भानु प्रताप सिंह वर्मा भी मंत्री बने हैं, जो कोरी समाज से आते हैं। वहीं बी एल वर्मा को भी मंत्री बनाया गया है, जो लोध समाज का प्रतिनिधित्व करते हैं। इन सब के अलावा एसपी सिंह बघेल भी मंत्रिमंडल में शामिल हुए हैं, जो बघेल समाज से हैं और कैबिनेट में अजय मिश्रा को भी जगह दी गई है, जो ब्राह्मण समाज का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। लेकिन मंत्रिमंडल में देखा जाए तो यूपी में सात मंत्रियों में ओबीसी समुदाय को ज्यादा तवज्जो दी गई है। इनके अलावा अनुसूचित जाति और सामान्य वर्ग को भी साधा गया है। अब देश में अलग-अलग राज्यों के आधार पर मंत्रिमंडल विस्तार का जातिगत समीकरण देखिए। मंत्रिमंडल में आठ राज्यों से 12 एससी मंत्री को जगह मिली है। सभी नए 12 मंत्री अलग-अलग जातियों से ताल्लुक रखते हैं। इनके अलावा आठ राज्यों से मंत्रिमंडल में आठ एसटी मंत्रियों को जगह दी गई है और ये सभी मंत्री अलग-अलग जातियों का प्रतिनिधित्व करते हैं, जबकि नए मंत्री बनाए गए 27 प्रतिनिधि ओबीसी से ताल्लुक रखते हैं। इस बार जातिगत समीकरण में एक अलग तस्वीर ये बन रही है कि अनुसूचित जाति का प्रतिनिधित्व करने वाले 12 मंत्रियों में दो ऐसे भी हैं जो कैबिनेट में मंत्री हैं। वहीं अनुसूचित जनजाति से तीन कैबिनेट मंत्री बनाए गए हैं, जबकि ओबीसी वर्ग से ताल्लुक रखने वाले कई मंत्री भी कैबिनेट मंत्री बने हैं। वहीं अल्पसंख्यक समुदाय में भी हर वर्ग को साधने पर ध्यान केंद्रित किया गया है। इसीलिए एक मुस्लिम, एक सिख, दो बौद्ध और एक ईसाई समाज के जनप्रतिनिधि केंद्रीय मंत्रिमंडल के चेहरे बनाए गए हैं। अब मुमकिन है कि इन चेहरों से मोदी सरकार को फायदा मिले, क्योंकि जातिगत आधार की तुलना में इन चेहरों को अपने क्षेत्र के माहिर लोगों के तौर पर पेश किया गया है, जो समाज विशेष ही नहीं बल्कि क्षेत्र विशेष से जुड़े लोगों को भी प्रभावित करेगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के दूसरे कार्यकाल का ये पहला विस्तार है, इसीलिए सामाजिक समीकरण, गठबंधन के साथी और आने वाले चुनावों का पूरा ख्याल रखा गया है। इसके साथ ही देश के हर हिस्सों को सरकार में जगह देने की कोशिश की गई है। यूपी से सबसे ज्यादा सात मंत्री बनाए गए हैं, गुजरात से तीन, बिहार से दो और उड़ीसा से दो मंत्री बने। बंगाल से चार सांसदों को केंद्र सरकार में जगह दी गई है। महाराष्ट्र से भी चार, मध्य प्रदेश से दो और कर्नाटक से चार मंत्री बनाए गए हैं। दिल्ली, राजस्थान, झारखंड, उत्तराखंड, हिमाचल, असम, मणिपुर, त्रिपुरा, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश से एक-एक मंत्री बनाए गए हैं। मंत्रिमंडल में जगह लेने वाले कई चेहरे ऐसे भी हैं जो अपरिचित हैं। ऐसे में अब सवाल ये भी आता है कि अपरिचित चेहरे इतने कम समय में प्रदेश की राजनीति में कोई बदलाव ला पाएंगे।
मोदी सरकार अपने दूसरे कार्यकाल के दो साल पूरे कर चुकी है, तीन साल का वक्त अभी बाकी है, इसीलिए हर समीकरण को साधने पर पूरा फोकस किया गया है। लेकिन जिस बात का सबसे ज्यादा ख्याल रखा गया है वो है अगले साल होने वाले चुनाव। फरवरी मार्च 2022 में पांच राज्यों में चुनाव होने वाले हैं। इसमें देश का सबसे बड़ा राज्य उत्तर प्रदेश भी शामिल है। उत्तर प्रदेश के साथ ही उत्तराखंड, पंजाब, गोवा और मणिपुर में विधानसभा चुनाव होंगे। नवंबर दिसंबर 2022 में गुजरात और हिमाचल प्रदेश विधानसभा चुनाव भी कराए जाएंगे। मोदी ने मंत्रिमंडल में यूपी से बड़ी संख्या में मंत्रियों को शामिल कर साफ संकेत दिया है कि बीजेपी यूपी चुनाव को लेकर कितनी गंभीर है। इसके अलावा गुजरात में भी चुनाव है, जिसको देखते हुए मनसुख मंडाविया और पुरुषोत्तम रूपाला का प्रमोशन किया गया है। इसके अलावा तीन नए चेहरों दर्शना जरदोश, महेंद्र भाई मुंजापारा और देव सिंह चौहान को भी जगह दी गई है। हिमाचल प्रदेश से अनुराग ठाकुर को राज्य मंत्री से कैबिनेट मंत्री बना दिया गया है। उत्तराखंड से अजय भट्ट को लाकर ब्राह्मणों को सियासी संदेश दिया है। हालांकि जो गणित सरकार ने मंत्रिमंडल में लगाकर यूपी को साधने की कोशिश की है, ये कितना सटीक बैठता है, ये होने वाले विधानसभा चुनाव में पता चलेगा। चार का चक्रव्यूह में आज के लिए बस इतना ही। कल फिर हाजिर होंगे चार बड़ी खबरों के साथ। आप देखते रहिए News World India.